लगातार हो रही बारिश के चलते नदियां उफान पर हैं और अब रौद्र रूप धारण कर रही हैं। कानपुर के घाटमपुर तहसील में हम मौजूद हैं, गड़ाथा गांव है। आपको सबसे पहले तस्वीर दिखाएंगे कि हम सड़क पर ज़रूर खड़े हैं, लेकिन ये सड़क आगे तक जाती है, लेकिन यहाँ पर पानी भर चुका है और ये यमुना के रौद्र रूप की वजह से हुआ है। बताया जाता है कि दो किलोमीटर यहाँ से आगे जाने पर, इस सड़क पर जाने पर यमुना नदी मिलती है, लेकिन यमुना नदी में आई बाढ़ और उसके रौद्र रूप को हम आपको दिखा रहे हैं कि आसपास दो किलोमीटर के जो क्षेत्रफल है, जो एरिया है, इलाका है, वो पूरा जलमग्न हो चुका है और नाव चल रही है। देखिए, आपको नाव दिखा रहे हैं, जो गांव के लोग फंसे हुए हैं अंदर, बता रहे हैं कि बारह से चौदह फीट पानी यानी एक फ्लोर जो होता है पूरा डूब गया है और उनको धीरे-धीरे करके नाव से लाया जा रहा है। यहाँ पर प्रधानों की मदद से आठ दस नाव जरूर लगाई गई हैं, लेकिन गांव वाले कह रहे हैं कि अब स्टीमर की ज़रूरत है, क्योंकि इतनी ज़्यादा जल प्रलय यहाँ पर आई हुई है कि लोग परेशान हो रहे हैं। उनकी खेती डूब गई है, उनके घर में रखा राशन डूब गया, राशन ख़त्म हो गया है, ख़राब हो गया है और इसके चलते अब वो यहाँ पर आ रहे हैं। प्रशासन के कुछ लोग यहाँ पर पहुँचे ज़रूर थे, लेकिन देख करके वापस लौट गए और ठोस मदद अब तक उनको नहीं मिल पाई है। कुछ क्षेत्रीय लोग हैं, स्थानीय लोग हैं जो परेशान हैं, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है दादा आपका?
हमारा नाम राजनारायण। ना यहाँ खाने की व्यवस्था ना रहने की, ऊपर से पानी गिर रहा है, भीग रहा है सब, माखन लड़के बच्चे भीग रहे हैं सब।
हम्म, घर में जो आप लोगों का वो रखा हुआ था अन्न, वो उसका
अब वो अन्न साहब बह गया पानी में, सब डूब गया, बह गया।
हम्म, हाँ दादा क्या करें?
बूड़ गया सब गल्ला।
अच्छा, क्या करोगे आप फिर आप?
अब क्या करोगे, ऐसे मेहनत मजदूरी करिए और क्या करो जी।
अच्छा
हाँ, कि गवर्नमेंट कुछ मदद दे।
अच्छा दादा क्या नाम है आपका?
हमारा रामनाथ।
अच्छा दादा, ये जो दिक्कत परेशानी आप लोगों को हो रही है, कोई अधिकारी वगैरह आप लोगों तक पहुंचा? कैसे मैनेज कर, कैसे व्यवस्थित कर रहे हैं?
नहीं, हमें हमें साहब नहीं आए, हम अमूर पर हमारा साहब वाली बात।
अच्छा अच्छा भैया क्या नाम है आपका?
यही कारण से।
मेरा संजय विश्वकर्मा नाम है।
अच्छा, कौन से गांव में रहते हैं?
मैं तो बाहर का हूँ, मेरे यहाँ बहन है, सिस्टर है मेरी।
हाँ।
मैं उन्हीं को बचाने आया था।
अच्छा।
सिस्टर के मेरे घर पे आंगन पे एक फ्लोर डूब गया है और ना वहाँ खाने की यहाँ व्यवस्था है।
हाँ।
भाई सयान बुजुर्ग लोग तो अपना पेट पाल सकते हैं, बाकी छोटे बच्चे भूखे भी नहीं रह सकते। बारिश भी हो रही है, कोई ना ऊपर से छप्पर है, ना खाने के लिए पेट में रोटी है।
जो लोग, जो लोग लेकर के आए हैं और उनसे भी बात कर लेते हैं। आप वहीं से आ रहे हैं? क्या कौन से गांव में?
इसी गड़ाथा गांव में है, इस जो भी सुविधाएं हैं इसी तरफ हैं, उस तरफ कितनी मुसीबत है कोई नहीं देख रहा है।
क्या मुसीबत है?
वहाँ पे ना कोई बोट है, ये फूटी बोट है, उसी से काम चल रहा है सब।
अच्छा, कितने दिन से फंसे हुए थे आप?
हाँ, वहाँ जब से बाढ़ आई तभी से फंसे हैं सब।
कितना, क्या हाल है वहाँ, कितना पानी आ गया है?
वहाँ बस थोड़ा ही रह गया, बाकी उधर का पूरा जित- जितना भी मोहल्ला है पूरा डूबने वाला है।
हाँ। अच्छा,
अगर ऐसे ही बढ़ेगा तो गांव नहीं बचेगा।
आप लोगों की तरह और कितने लोग वहाँ पे फंसे हैं?
कम से कम होंगे वहाँ पे साठ सत्तर लोग होंगे लमसम।
अभी फंसे हुए हैं।
तो ये लोग अभी भी नाव से लाए गए हैं और आप देखिए ये हाल है यहाँ पर गड़ाथा गांव का। दो किलोमीटर दूर यहाँ पर बताई जा रही है यमुना नदी है और ये नाव से अब लोगों को लेकर के आया जा रहा है। कितनी नाव दादा लगी हुई है यहाँ पे?
नाव लगभग जो छः सात नावें हैं।
छः सात नाव लगी है।
छः सात नाव।
कितने लोगों को ले आए हैं आप?
तो हम लोग हम लोग बराबर जो चार पाँच दिन से बराबर लगे हैं।
हाँ, ला रहे हैं बराबर।
हाँ बराबर बराबर हाँ।
अच्छा, पानी कितना बढ़ चुका है यहाँ पे?
पानी बहुत ज़्यादा है, कम से कम दस हाथ के ऊपर है, पंद्रह।
बहुत ज़्यादा बढ़ा है। आप तो बहुत बुजुर्ग हो, कितने इससे पहले इतनी बड़ी बाढ़ देखी कहीं?
नहीं, बाढ़ मेरे सामने एक बार आई थी।
अच्छा, क्या इससे ज़्यादा थी?
हाँ, सन अठहत्तर में इतनी ही आई थी।
हाँ, अच्छा, सन अठहत्तर के बराबर की बाढ़ आई है।
हाँ।
तो देखिए दादा हैं, बता रहे हैं नाव से चार पाँच दिन से लगातार लोगों से लोगों को लेकर के आ रहे हैं और सन अठहत्तर में ऐसी बाढ़ आई थी, यमुना ने रौद्र रूप धारण किया था और अब एक बार फिर से लोगों की परेशानियां काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। प्रशासन के लोग यहां पर आए हैं लेकिन ठोस मदद अब तक नहीं पहुंच पाई है। kanpur से कैमरा पर्सन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।